आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, प्रेस रिलीज आ चुकी है, नौ बजकर उनतीस मिनट पर प्रेस रिलीज आई है। छह पेज की प्रेस रिलीज है। क्या क्या इस प्रेस रिलीज में कहा गया है, इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, सारी डिटेल आपको बता देंगे। सर ये प्रेस रिलीज हम कहाँ से डाउनलोड करें? तो भैया आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, आप चले जाओ पीआईबी की साइट पर। यहाँ पर पीआईबी की साइट पर जाकर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में जाना और 28 तारीख को देखना, यहाँ पर एक प्रेस रिलीज आई है, recommendation of 43 GST council meeting. इस प्रेस रिलीज को पहले एक बार डाउनलोड कर लेना, फिर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे ये प्रेस रिलीज कहती क्या है। छह पेज की प्रेस रिलीज है, तो ध्यान रखना, मेरे साथ साथ बने रहना। अब इसमें से जो हमारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो हम यहाँ पर कवर करेंगे। पहली बात तो इन्होंने क्या करा है, कुछ कोविड नाइन्टीन के रिलीफ दिए हैं, जैसे कि ऑक्सीजन वगैरह पर एग्जेम्प्ट करा है सारी चीजों को, तो ये हमारे लिए ज्यादा काम की नहीं है, तो अभी हम इसे स्किप कर रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने कुछ सर्विसेज को भी रिलैक्सेशन दिया है, कुछ सर्विसेज को एग्जेम्प्ट करा है, कुछ सर्विसेज के रेट कम करें, ये भी हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सर पहले तो आप हमारे को जीएसटी की रिटर्न्स के बारे में बताओ, क्या जो लेट फीस है वो कम हुई है तो कितनी हुई है। चलिए तो डायरेक्ट हम उसी पर चलते हैं। तो पहला है ammenty scheme. क्या बोला इन्होंने, amnesty scheme to provide relief to tax payer regarding late fees of pending returns. जो पेंडिंग रिटर्न्स थी, कौन सी रिटर्न्स, जीएसटीआर थ्री बी की बात कर रहे हैं, जुलाई 17 से लेकर अप्रैल 2021 तक की। जुलाई 17 जब से जीएसटी आया था और तब से लेकर अप्रैल 2021 तक के लिए इन्होंने बोला कि अगर तुम्हारी कोई लाइबिलिटी नहीं है तो हम तुम्हारी लेट फीस माफ तो नहीं कर रहे, लेकिन हम मैक्सिमम लगाएंगे पांच सौ रुपए पर रिटर्न। पहले जो ये लेट फीस दस हजार रुपए पर रिटर्न हुआ करती थी, अब इसे घटाकर कर दिया है पांच सौ रुपए पर रिटर्न। और अगर आपकी अगर आपकी जीएसटीआर थ्री बी में कोई भी लाइबिलिटी है या कोई भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी है, कोई भी आईटीसी है, मतलब कि वो नील रिटर्न नहीं है, वो नील रिटर्न नहीं है, तो उस वाले केस में लेट फीस लगेगी एक हजार रुपए पर रिटर्न। तो यहां पर यह बात आपको समझनी है कि भैया ammenty scheme दोबारा आ गई है, जिन लोगों ने अपनी रिटर्न्स अभी तक फाइल नहीं करी है उनके लिए ये आखिरी मौका है। सर हमने तो फाइल कर दी दस दस हजार रुपए लेट फीस लगाकर, तो क्या डिपार्टमेंट हमें रिफंड देगा? भैया डिपार्टमेंट रिफंड नहीं देता, आप लोगों के साथ अन्याय है। अगर अन्याय नहीं है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि ये अन्याय आप लोगों के साथ हुआ या नहीं, जिन लोगों ने रिटर्न फाइल कर दी। सर इस स्कीम का बेनिफिट कब मिलेगा? भैया ये स्कीम का बेनिफिट एक जून, एक जून 2021 से, एक जून 2021 से लेकर 31 अगस्त 2021 तक अगर आप रिटर्न फाइल कर देते हो तभी आपको इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज आपको इस स्कीम का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब गवर्नमेंट ने यह सोचा कि हर बार लेट फीस कम करते हैं, ऐसा करते हैं सेक्शन 47 में जो लेट फीस लिखी हुई है ना, इसे ही कम कर देते हैं। तो इन्होंने क्या करा, सेक्शन 47 की लेट फीस को कम कर दिया और क्या कहा, भाई अगर आपकी थ्री बी की या जीएसटीआर वन की कोई भी रिटर्न है और उसमें नील टैक्स लाइबिलिटी है, उसमें क्या है, नील टैक्स लाइबिलिटी है, तो हम आपसे सिर्फ पांच सौ रुपए फीस लेंगे। क्या लेंगे जी, पांच सौ रुपए पर रिटर्न। क्या बोला जी, पांच सौ रुपए पर रिटर्न। और अगर आपकी नील टैक्स लाइबिलिटी नहीं है फॉर अदर टैक्स पेयर, इन्होंने क्या बोला, अदर टैक्स पेयर के लिए, अदर टैक्स पेयर को टर्नओवर के बेसिस पे बांट दिया कि अगर तुम्हारी टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक है, मतलब कि तुम छोटे एसएससी हो, तो हम तुमसे पर रिटर्न सिर्फ दो हजार रुपए लेंगे लेट फीस। पहले जो लेट फीस पर रिटर्न दस दस हजार बन जाती थी, अब इन्होंने क्या कर दिया, उसे दो हजार रुपए कर दिया है। लेकिन अगर तुम्हारी टर्नओवर डेढ़ करोड़ से ऊपर है और अप टू फाइव करोड़ से है, तो हम आपसे पांच हजार रुपए लेंगे। क्या लेंगे जी, पांच हजार रुपए। तो इन दोनों को रिलैक्सेशन दे दी। लेकिन जो बड़ा आदमी है जिसकी टर्नओवर पांच करोड़ से ऊपर है, उसे कोई भी रिलैक्सेशन नहीं दी। उसकी पहले भी दस हजार पर रिटर्न लगती थी, अब भी दस हजार रुपए पर रिटर्न लगेगी। अब अगली बात, जीएसटीआर फोर के लिए बड़ा हल्ला हो रहा था कि सर जीएसटीआर फोर पे भी लेट फीस कम कराओ, तो जीएसटीआर फोर के लिए भी लेट फीस कम कर दी। तो क्या बोला कि अगर कोई जीएसटीआर फोर फाइल करता है तो उसके लिए क्या होगी, पांच सौ रुपए पर रिटर्न। क्या है जी, पांच सौ रुपए पर रिटर्न, अगर टैक्स लाइबिलिटी आपकी नील है, अदरवाइज आपको लगेगी दो हजार रुपए पर रिटर्न। तो अगर आपकी जीएसटीआर फोर नील है तो आपको पांच सौ रुपए से ज्यादा की लेट फीस नहीं लगेगी, ठीक है। तो यहां पर भी रिलैक्सेशन आपको कर दिया गया है। जीएसटीआर सेवन हालांकि बहुत कम लोगों का होता है, लेकिन फिर भी उन्हें क्या कर दिया है, पचास रुपए कर दी गई है। कितनी कर दी गई है, पचास रुपए। दो सौ रुपए से घटाकर कितनी कर दी गई है, पचास रुपए, और मैक्सिमम कितनी, दो हजार रुपए। और यहां पर इन्होंने क्या बोला है, ये जो लेट फीस है ना, ये प्रोस्पेक्टिव टैक्स पीरियड के लिए भी अप्लाई होगी, मतलब फ्यूचर में भी यही लेट फीस एप्लीकेबल होगी। तो लेट फीस का आपको क्लियर हो गया होगा जी, क्या क्या लेट फीस ये लगा रहे हैं। हाँ सर, ये हमें क्लियर हो गया। अब इन्होंने जो रिलैक्सेशन दिया है, उन्होंने मार्च अप्रैल के लिए अलग रिलैक्सेशन दिया है इंटरेस्ट में, ठीक है ना, और मई के लिए अलग रिलैक्सेशन दिया है। सर क्या रिलैक्सेशन दिया है आप हमें बता दो। पहले ध्यान रखना, जिनकी टर्नओवर अप टू पांच करोड़ है, मार्च और अप्रैल वालों के लिए अलग है और मई के लिए अलग है। सर कैसे, आप हमें जरा बता दो। इन्होंने क्या बोला, नील रेट ऑफ इंटरेस्ट, हम आपसे कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेंगे फॉर फर्स्ट फिफ्टीन डेज, पहले पंद्रह दिनों का कोई भी हम आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे। किसके लिए, जीएसटीआर थ्री बी के लिए और पीएमटी जीरो सिक्स के लिए। यहां पर aggregate turnover up to five crore होनी चाहिए। Reduce rate of nine percent after for further forty five days, और उसके बाद अगले पैंतालीस दिनों तक, यहां पे क्या बोला है, उसके बाद अगले पैंतालीस दिनों तक हम आपसे जो लेंगे सिर्फ नाइन परसेंट का इंटरेस्ट लेंगे for the month of March, और 30 दिनों तक अप्रैल के लिए, मतलब कि मार्च में दिया है बेनिफिट 45 दिनों का और अप्रैल में बेनिफिट दिया है 30 दिनों का। क्या चीज? Reduce rate of interest 9%। ये कौन से पीरियड के लिए? मार्च एंड अप्रैल के लिए। इसके अलावा और क्या बोला है? वेवर ऑफ लेट फीस, यहां पर लेट फीस ये वेवर ऑफ कर देंगे। ऊपर तो लेट फीस की बात अलग है, लेकिन यहां पर जो मार्च और अप्रैल के लिए इन्होंने अलग ही बोला है कि इसके लिए लेट फीस माफ कर देंगे थ्री बी के लिए, मार्च हो या क्वार्टर एंड मार्च हो, ठीक है, और अप्रैल for sixty days and forty five days, मतलब कि मार्च के लिए तो 45 दिन तक लेट फीस, 60 दिन तक लेट फीस वेव ऑफ कर देंगे और अप्रैल के लिए 45 डेज तक हम लेट फीस वेव ऑफ कर देंगे। अब इसमें क्या बोला है? Nil rate of interest for first 15 days from the due date of furnish the statement of CMP 08। तो जो सीएमपी 08 है उसके लिए 15 दिनों तक ये कोई भी आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे और उसके बाद 9% लेंगे 45 दिनों तक। तो ये तो बात हो गई मार्च और अप्रैल के लिए। भैया टेंशन मत लेना बिल्कुल भी, ये जितनी भी सारी प्रेस रिलीज में बात आई है ना, ये सारी की सारी हमारा जो जून मंथ का एडिशन आएगा ना मैगजीन का, उसमें हम बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको बताएंगे। तो अगर किसी ने अभी मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो हमारा जो है ना 31 मई तक डिस्काउंट चल रहा है, 10% डिस्काउंट चल रहा है मैगजीन के ऊपर, तो वो मैगजीन को सब्सक्राइब करा ले जिससे कि उसे डिस्काउंट का बेनिफिट मिल जाए। ठीक है, चलिए आगे की बात करते हैं। आगे बात कर रहे हैं मई के लिए। मई के लिए भी इन्होंने क्या करा है, इंटरेस्ट के अंदर रिलैक्सेशन दिया है। मई की जो टैक्स की पेमेंट होती है वो होती है जून में, तो इन्होंने कहा है अगर आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो nil rate of interest for first 15 days, 15 दिनों तक कोई ब्याज नहीं लेंगे और उसके बाद हम अगले 15 दिनों तक सिर्फ 9% का ब्याज आपसे लेंगे। और मई के लिए भी लेट फीस को वेव ऑफ कर दिया। क्या लेट फीस को वेव ऑफ कर दिया? Waiver of late fees for delay in furnishing return for tax payer filing monthly return for thirty days, 30 days तक। जैसे मई की जो ड्यू डेट होती है, मान लो 20 जून होती है, तो अगर आप 20 जुलाई तक भी फाइल करोगे तब आपसे लेट फीस नहीं ली जाएगी। ये सारी बातें उनके लिए थी जिनकी टर्नओवर अप टू 5 करोड़ है। अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ से ज्यादा है तो आपको भी रिलैक्सेशन दिया गया है, लेकिन थोड़ा सा कम। क्या दिया गया है? Lower rate of interest for first 15 days. Due date के बाद जो 18% इंटरेस्ट लगता, लेकिन 15 दिन तक हम कितना लगाएंगे? सिर्फ 9% लगाएंगे। किस पीरियड के लिए? मई 2021 के लिए। और ऐसे ही लेट फीस में रिलैक्सेशन दी है कि 15 दिनों तक हम आपसे लेट फीस नहीं लगाएंगे। ठीक है, जो जीएसटीआर 1 और आईएफएफ की बात करते हैं मई 2021, हम बात कर रहे हैं मई 2021 जिसकी डेट जून में आनी थी, तो जीएसटीआर 1 और आईएफएफ की डेट के लिए 15 दिन इन्होंने बढ़ा दिए हैं। अब बात करते हैं जीएसटीआर 4 की। जीएसटीआर 4 की भी जो लास्ट डेट है इन्होंने 31 मई से बढ़ाकर 31 जुलाई तक कर दी गई है, तो यहां पर भी रिलैक्सेशन है। आईटीसी 04 की डेट भी इन्होंने 30 जून तक बढ़ा दी है। इसके अलावा जो हमारा रूल 36(4 है, उसके अंदर मई जून, अप्रैल मई जून तीनों का आईटीसी हम इकट्ठा चेक करके देखेंगे, अलग अलग नहीं देखेंगे। विदाउट डीएससी मतलब कि ईवीसी के थ्रू आप अपनी रिटर्न वेरीफाई कर सकते हैं 31 अगस्त 2021 तक। यह भी इन्होंने रिलैक्स कर दिया है। अगर कोई ऑर्डर वगैरह पास करना था उसकी डेट को भी बढ़ाकर 30 जून 2021 कर दिया है, ठीक है ना जी। और एक बात और ध्यान रख लो, कल हमारा सेशन है शाम को 5 से 6 बजे तक जूम ऐप पे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी होगी तो हम ले लेंगे। इसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैगजीन के लिए भी इसी नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी पेन ड्राइव पर भी डिस्काउंट चल रहा है, अगर वो भी लेनी है तो उस पर भी आप डिस्काउंट ले सकते हैं। हाँ जी, अब बात करते हैं एनुअल रिटर्न की। भाई एनुअल रिटर्न के लिए जो फाइनेंशियल ईयर 2021 की है, तो इन्होंने क्या बोला है कि जो अब आपको नाइन सी फाइल करना है वो सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी फाइल करनी है, ठीक है ना, सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी फाइल करनी है। लेकिन कब फाइल करनी है? अगर तुम्हारी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है, 5 करोड़ से ऊपर है तो आपको नाइन सी तो डालना है, लेकिन सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी आपको देनी पड़ेगी। इसके अलावा 9 और नाइन ए, इन्होंने क्या बोला, अप टू रुपीज 2 करोड़ ये ऑप्शनल है, 2 करोड़ तक आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, ठीक है ना जी। 2 करोड़ से ऊपर आपको 9 भरनी है और 5 करोड़ से ऊपर आपको 9 और नाइन सी दोनों भरना है, लेकिन सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी भरनी है, ठीक है जी। इसके अलावा और क्या बात करी है इन्होंने, इंटरेस्ट को इन्होंने रेट्रोस्पेक्टिव कर दिया है, ये हमें पता ही है। तो सारी नोटिफिकेशन जब आ जाएंगी तो हम ये अपनी मैगजीन के अंदर देंगे, और इसमें आपके कोई भी सवाल जवाब होंगे तो हमारा वेबिनार है। कब है हमारा वेबिनार? इस संडे को 4 से 7, और उसका टॉपिक पढ़ लो, discussion ऑन जीएसटी मीटिंग, कि भाई जो आज discussion हुआ है वो हम अपने वेबिनार में बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, मात्र 499 फीस है, इन नंबर पर व्हाट्सअप करके, इन नंबर पर व्हाट्सअप करके आप इसमें रजिस्ट्रेशन करा लो, जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना, इस वीडियो को लाइक करना। वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.